बॉल मॉर्निंग चूडएंड ड्रोईंग के असाइनमेंट में Q1 ड्रोई एंड कलर दे पिक्चर ओफ फिश रैडिंग ये फिश रैडिंग की पिक्चर ड्रोई में ने की है इसको देखके आपको ड्रोई करना है और इसमें अच्छे से कलर फिल करना है नेक्स्ट कॉश्चन में, guysonge, जिसके अन्दर हम फूल रखते हैं, जो फूल दान होता है, वो बनाना है और उसमें और अपनी पसंद के इस विशे पर आपको कोई भी पिक्चर बनानी है और उसमें कलर करना है नेक्स्ट हम मॉरल का करेंगे इसमें आपको ट्रू फोल्स बताने है कीप एवरिटिंग एट राइट प्लेस सब कुछ सह जगह पर रखना चाहिए टेक के बात डेली रोज ना आना चाहिए जंक फूड इस गूड फोर अस जंक फूड उमारे इच्छा होता है आलवेस कवर्ड फूड फूड को मिशे ढखकर रखो वियर क्लीन क्लोथ साफ कपड़े पहनो क्लीन यूर हाउस रेगुलरली अपने घर को रोज साफ करो बश यूर हैंड बिफोर इट एनिफिंग खाने से पहले रोज हाथ दो ट्रिम यूर निल्स रेगुलरली अपने नाकुन काट के रखो अग इन में से जो गलत है उस पर गलत करेंगे जो सही है तो सही करेंगे नेक्स्ट कोशन ड्रो और राइट यूर फेवरेट मोरल स्टोरी हिंदी और इंग्लिश अपनी कोई भी फेवरेट मोरल स्टोरी जो आ है या तो हिंदी में लिखिये या इंग्लिश में या उसकी ड्रोइंग बनाईए नेक्स्ट कोशन टिक दा करेक्ट ओप्शन यू लीव इने स्मॉल फैमली या बिग फैमली आप कैसे परिवार में रहते हो छोटे परिवार में या बड़े परिवार में टू वेन समवन इस इन ट्रबल वी शूट अगर कोई मुसीबत में हो तो हमें क्या करना चाहिए अवायर्द हिम उसको अंदेखा कर दे या हेल्प इन उसकी मदद करें थ्री यू शूट कीप यूर रूम तुम्हें अपना रूम क्लीन रखना चाहिए या अंक्लीन गंदा रखना चाहिए नेक्स राइट अनी थ्री हाईजिनिक हैबिट्स देट यू फोला इन डेली रूटीन कोई भी तीन ऐसी साफ सफाई के आदत आप अपनी लिखिए जो आप अपने डेली रूटीन में यूज करते हैं जैसे कि रोज नहाना ब्रिश करना कोई भी आप लिख सकते हैं फाइफ चूज अंड फिल इन दा ब्लैंक इसमें से चूज करके आप ब्लैंक फिल कीजिए 1. Always use a dash during coughing and sneezing खासने और चीकने की दोरान हमेशा क्या यूज करना चाहिए 2. Brush dash a day 3. Take a dash daily 4. Keep your separate dash अपना अलग क्या रखना चाहिए next question put right or wrong help your mother मम्मी की help करनी चाहिए 2. Not enter the house with your shoes on जूते फैन के अंदर नहीं आना चाहिए speak politely आराम से बॉलना चाहिए Thank you